भाई एक शायरी लिखी है बोल दू भाई बोल दू आप सभी का वहम है और यही आपका प्रेम है और यही आपका प्रेम है तो दोस्तो शब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल तो दोस्तो सुआगत है आपका हमारी एक नई वीडियो में तो यार बात करने वाले है यहाँ पर स्क्रीन रिकोर्डर के अपडेट की वीडियो पसंद आती है लाइक ज़रूर कीजेगा वीडियो के लाइक का टारगेट है 500 लाइकस आप पूरा कर देंगे तो यहाँ पर एक नई अपडेट जो है वो पुश की जा रही है शोमी के डिवाइस के लिए जो की है स्क्रीन रिकोर्डर की तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे को यह अपडेट मिली है यहाँ चोटी सी अपडेट है सिर्फ 6 MB की अपडेट है पर यहाँ पर काफी इंट्रस्टिंग फीचर मुझे यहाँ पर देखने को मिला तो अगर मैं यहाँ पर screen recorder में जाता हूँ तो अभी frame rate में जाता हूँ तो यहाँ पर सिर्फ 30 fps मुझे देखने को मिलता है तो सभी devices में यहाँ शोमी के 30 fps है तो यहाँ पर मैंने Redmi Note 9 Pro में चेक किया यहाँ पर भी 30 fps था तो यहाँ पर Redmi Note 8 में मैंने चेक और इसमें एक Pixel Experience तो इसे रहने देते हैं तो यहाँ पर मैंने Poco X3 Pro लिया था उसमें जब मैंने जाकर देखा तो यहाँ पर कुछ और ही था यहाँ पर हमें 60 fps frame rate देखने को मिल रहा है screen recording में तो अगर आप screen recording करते हैं तो यहाँ पर काफी अच्छा हो जाता है जब आपके पास 60 fps होता है तो यहाँ पर Poco X2 में दोस्तों यह मेरे को update देखने को मिली अभी यहाँ पर भी 30 fps ही है पर अगर मैं यहाँ पर जाकर अपने device को इसे update कर लेता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे यह सिर्फ 6 MB की update है तो यहाँ पर अगर मैं इसे update कर लेता हूँ तो थोड़ा सा time यहाँ पर लगेगा अपडेट तो यह हो जाएगी तो यहाँ पर यह जो है मैंने update कर ली है तो अब मैं यहाँ पर screen recording में जाता हूँ settings में जाता हूँ तो यहाँ पर बाकी सब तो दोस्तो change नहीं होता है यहाँ पर आप देखेंगे source जो भी है same ही है पर यहाँ पर जब मैं frame rate में जाता हूँ तो अब यहाँ पर 90 fps तक यहाँ पर जो है वो frame rate हो चुका है screen recording का तो यहाँ यह मेरे को काफी अच्छा लगा तो मैंने सोचा आपके साथ जरूर शेर करता हूँ पर यहाँ अब मेरे को मालूम नहीं है यह किन किन devices में यह जो है वो आएगा feature मैंने जो है अपने Redmi Note 9 Pro में इसका APK ट्राइ किया पर दोस्तों यह काम यहाँ पर नहीं किया मैंने जो APK है मैं आपको मेरे group में दे दूँगा यहाँ पर तो आप यहाँ पर आकर चेक कर लीजिए APK मैं provide कर दूँगा तो आप देख लीजिए आप try कर लीजिए यहाँ पर आकर अगर आपके device में यह काम करता है या नहीं पर दोस्तों इसमें तो official मिला है तो मैंने सोचा आपके साथ यह information share कर दूँ तो यहर यह सारी information थी यहाँ पर screen recorder के बारे में तो यहर आज के लिए बस इतना ही